Both balance का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Both balance का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो हम किसी चीज़ के बारे में ये कहें कि दोनों ही चीज़ें संतुलित हैं या दोनों ही संतुलन में हैं, तो उसके लिए भी हम कह सकते हैं Both balance. या balance का मतलब तराजू भी होता है, तो जो तराजू के दोनों पलड़े होते हैं उनको भी balance आप कह सकते हैं। इसको इस तरीके से भी इस्तेमाल कर सकते हैं कि Both balance मतलब तराजू के दोनों पलड़े या दोनों तराजू। इस कॉन्टेक्स्ट में हम आपको इतना ही इसका मतलब बता सकते हैं, बाकी इसका बहुत तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। तो अगर आप जिस चीज़ में जिस सेंस में इसका मतलब ढूंढ रहे हैं वो आपको नहीं मिल पा रहा है तो आप हमें कमेंट करिए, जल्दी ही हम आपको वीडियो बनाकर इसके बारे में बता देंगे।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।